हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर मुशर्रफ हुसैन आपका एक बार फिर से अपने चैनल पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में thyroid और इससे जुड़ी हुई दो खतरनाक बीमारियों के बारे में, जिनको अगर ट्रीटमेंट ना किया जाए तो वो बहुत ही सीरियस कंडीशन लेती हैं, जिनको हम कहते हैं hypothyroidism एंड hyperthyroidism. तो इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं इन दोनों बीमारियों के लक्षण क्या हैं, इसके मुख्य कारण क्या हैं, इसमें जो टी थ्री, टी फोर और टी एस एच हार्मोन है उनका क्या रोल बनता है, Iodine का क्या रोल बनता है, इसके आ, समाधान और बचाव के क्या उपाय हो सकते हैं, इसका ट्रीटमेंट क्या है और हमें thyroid के मरीजों को किस तरह की डाइट देनी चाहिए। तो ये सब जानने के लिए दोस्तों मेरे साथ इस वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। हम पहले बात करेंगे hypothyroidism और hyperthyroidism के लक्षण क्या है, उसका कंपेरेटिव मैं आपको बताता हूँ। शुरुआत करते हैं hypothyroidism के लक्षणों से। hypothyroidism में मरीज़ को भूख बहुत कम लगती है, लेकिन उसका वेट बढ़ता जाता है। मरीज़ बहुत ही सुस्त रहता है, लिथार्जिक रहता है, उसको नींद बहुत ज़्यादा आती है, उसका मन करता है कि सारे दिन लेटे रहो, उसका किसी काम में मन नहीं लगता है। मरीज़ को constipation हो जाता है, बाल बहुत ज़्यादा गिरने लगते हैं, स्किन बिल्कुल रफ एंड ड्राई हो जाती है। तो अगर आप उसकी स्किन पे एक ऐसे नाखून से निशान खींचे तो एक वाइट कलर का निशान बन जाता है। जो दिल की धड़कन है मरीज़ की वो कम हो जाती है, पल्स रेट कम हो जाता है मरीज़ का। मरीज़ को ठंड बहुत ज़्यादा लगती है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है मरीज़ ठंड से। उसके अलावा फीमेल्स में देखा गया है कि उनका जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो डिस्टर्ब हो जाता है। दूसरी तरफ सेक्सुअल डिसफंक्शन भी ये बीमारी करती है, मरीज़ की सेक्सुअल डिज़ायर कम हो जाती है और डिलेड प्रेगनेंसीज हो जाती हैं। और अगर ये बीमारी बचपन में हो जाए तो डिलेड प्यूबर्टी होती है, यानी कि बच्चे की ग्रोथ रुक जाती है। वज़न बढ़ने के साथ साथ मरीज़ का जो फेस है ना वो फूला फूला लगता है, जिसको हम पफी फेस कहते हैं, और जो आवाज़ है वो बदल जाती है, भारी हस्की वो आवाज़ हो जाती है, जिसको हम होर्सनेस ऑफ वॉइस के नाम से भी जानते हैं। hyperthyroidism इसके बिल्कुल उलट होता है। hyperthyroidism में मरीज़ बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है, वो थकता नहीं है, उसको भूख बहुत ज़्यादा लगती है, खाना बहुत ज़्यादा खाता है, लेकिन उसका वेट नहीं बढ़ता, बल्कि वेट रिड्यूस होने लगता है। हार्ट का रेट बढ़ जाता है। इवन अगर टी थ्री टी फोर के लेवल ज़्यादा बढ़ जाएँ तो एरिथमिया की कंडीशन भी आ जाती है, इरेगुलर हार्ट बीट्स भी होने लगती हैं। उसके अलावा ऐसे मरीज़ों को गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, इंटॉलरेंस ऑफ हीट होता है इस तरह के मरीज़ों को, hyperthyroidism के मरीज़ों को। डायरिया भी होता है उनको बार बार, और नींद कम आती है मरीज़ को, इंसोमनिया की बीमारी हो जाती है मरीज़ को, सोने की कोशिश करता है लेकिन सो नहीं पाता है। और एक जो बड़ा सिग्निफिकेंट एक इसका लक्षण है जिसमें जो आंखें हैं, जिसको हम एबनॉर्मल प्रोट्रूजन ऑफ आई कहते हैं, तो जो आई बॉल है वो बड़े बड़े होकर बाहर की तरफ ऐसे दिखने लगते हैं, ये एक बड़ा कॉमन है। हाथों में ऐसे ट्रेमर्स आने लगते हैं मरीज़ के, अगर मरीज़ अगर किसी चीज़ को पकड़ता है तो उसके हाथ हिलने लगते हैं, ये भी एक hyperthyroidism का बड़ा कॉमन सिम्टम है। इरिटेबिलिटी होती है मरीज़ की, मूड स्विंग्स आते हैं बड़ी जल्दी जल्दी ऐसे मरीज़ों को, पसीना बहुत ज़्यादा आएगा और ये रेस्टलेस होगा मरीज़, बिल्कुल बेचैन रहता है इस तरह का मरीज़। तो शुरुआती दिनों में तो इस बीमारी के लगता है कि नहीं वो मरीज़ ये तो बहुत ही एक्टिव बंदा है, लेकिन जैसे जैसे बीमारी एडवांस स्टेज की तरफ जाने लगती है तो ये बड़ा ख़तरनाक रूप ले लेती है और मरीज़ जो है ना वो बड़े ही भयानक बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। तो इसलिए इनका इलाज करना बहुत ज़रूरी है समय रहते हुए। इसके अलावा एक लक्षण और देखा गया है कि जो बाल हैं, और ख़ासतौर से फीमेल में ये बड़ी जल्दी पता लग जाता है कि फेशियल जो हेयर्स हैं वो ग्रो करने लगते हैं hyperthyroidism के मरीज़ों में। तो ये तो हमने बात की दोस्तों hypothyroidism और hyperthyroidism के लक्षण क्या होते हैं। अब हम बात करेंगे कि एक्चुअल में बीमारी होती क्या है, क्यों होती है। तो जो thyroid ग्लैंड है वो एक यहाँ पे एक ग्लैंड होती है, बटरफ्लाई के टाइप की ग्लैंड होती है, जिसको एडम्स एप्पल होता है, या इसके नीचे ग्लैंड पाई जाती है। तो अगर किसी कारण से जो thyroid ग्लैंड है उसका फंक्शन डिस्टर्ब हो जाए, या तो ये ज़्यादा काम करने लगे या तो कम काम करने लगे, तो अगर ये ज़्यादा काम करती है तो hyperthyroidism होता है, और अगर ये कम काम करती है तो hypothyroidism होता है। लेकिन ये होता क्यों है? जो thyroid ग्लैंड है वो रेगुलेट होती है thyroid स्टिमुलेटिंग हार्मोन से। जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है हमारी, वहाँ से एक हार्मोन निकलता है जिसको टीएसएच कहते हैं। वो कब निकलता है? जब बॉडी के अंदर टी थ्री टी फोर हार्मोन्स के लेवल कम हो जाते हैं। तो वहाँ से एक मैसेज मिलता है कि आप टीएसएच रिलीज़ करिए, और जब टीएसएच रिलीज़ होता है तो thyroid ग्लैंड के टिश्यूज़ को एक्टिवेट करता है टी थ्री और टी फोर या thyroid हार्मोन प्रोड्यूस करने के लिए। ये एक नॉर्मल फंक्शन है। लेकिन अगर किसी कारणवश टीएसएच तो ऊपर से आता रहे लेकिन टी थ्री और टी फोर जो हार्मोन है उनका प्रोडक्शन कम हो, और वो कब कम हो सकता है? अगर बॉडी में Iodine की कमी है। क्योंकि जो ये टी थ्री टी फोर है इसमें Iodine एक कंपोनेंट होता है, और जब Iodine की मात्रा मिल जाती है तभी टी थ्री टी फोर का प्रोडक्शन होता है। तो अगर Iodine की कमी होगी तो प्रोडक्शन कम होगा, जब प्रोडक्शन कम होगा तो मैसेज ब्रेन को फिर से जाएगा कि नहीं T T three T four के लेवल्स कम है, तो फिर वहाँ से टी एस एच और रिलीज होगा। तो ऐसे करके क्या होता है कि टी एस एच का लेवल बढ़ता जाता है, टी थ्री टी फोर का लेवल कम हो जाता जाता है। जनरली ये कंडीशन जो है, जो जिसको घेंगा रोग या ग्वाइटर कहते हैं, जिसमें आपने देखा हो गला फूल जाता है, उसमें हो जाती है, क्योंकि हाइपर फंक्शन की वजह से जो टिश्यूज़ हैं वो भी ग्रोथ करने लगते हैं thyroid ग्लैंड के। तो ऐसे करके thyroid ग्लैंड बड़ा हो जाता है, जिसको हम Goiter या घेंगा कहते हैं। उसके उलट दोस्तों क्या होता है कि कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जहाँ पे जो thyroid ग्लैंड है वो हाइपर एक्टिव हो जाती है, वो ज़्यादा काम करने लगती है। जैसे कि थायरॉयडाइटिस हो जाए, यानी कि thyroid पे स्वेलिंग आ जाए thyroid ग्लैंड पे, या एक बीमारी होती है जिसको हम जो एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है जिसको हम ग्रेव डिजीज़ के नाम से जानते हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो thyroid ग्लैंड है वो हाइपर एक्टिव हो जाती है और हार्मोन्स का प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाता है। उसी तरीके से एक मल्टी नोडुलर Goiter में भी ये देखा गया है कि थायरोक्सिन और टी थ्री यानी कि जो thyroid के हार्मोन्स हैं उनका प्रोडक्शन ज़्यादा होता है। तो जब टी थ्री टी फोर का प्रोडक्शन ज़्यादा होता है तो ब्रेन को मैसेज मिलता है कि नहीं टी एस एच की ज़रूरत नहीं है, तो वो टी एस एच कम रिलीज़ करता है। तो hyperthyroidism में टी थ्री टी फोर का लेवल बढ़ जाता है और टी एस एच का लेवल कम हो जाता है। जो आप इस चार्ट में देखेंगे, मैंने दिखाया आपको कि hypothyroidism में आपको टी एस एच का लेवल ज़्यादा मिलेगा और टी थ्री टी फोर का लेवल कम मिलेगा, लेकिन hyperthyroidism में टी एस एच का लेवल कम मिलेगा और टी थ्री टी फोर का लेवल ज़्यादा मिलेगा। ये आपको समझाने के लिए आसानी से मैंने ये चार्ट आपको दिखाया है। अब हम बात करते हैं कि एक्चुअल में ये thyroid का रोल क्या है, क्यों इतना ज़रूरी है thyroid हार्मोन। Thyroid हार्मोन जो है वो बॉडी के मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करता है। बॉडी के मोस्ट ऑफ एक्टिविटीज़ में thyroid हार्मोन्स का इन्वॉल्वमेंट होता है। जैसे प्रोटीन का सिंथेसिस है या प्रोटीन, फैट या कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म है, ये पूरे का पूरा डिपेंड करता है इन thyroid हार्मोन्स के ऊपर। उसके अलावा जो ग्रोथ हार्मोन्स है उनको भी ये रेगुलेट करता है। तो अगर thyroid हार्मोन्स इम्बैलेंस होंगे तो ग्रोथ भी इसी तरह से इम्पैक्ट होगी। उसके अलावा जो है ये बॉडी का जो टेम्परेचर है उसको भी रेगुलेट करता है, तो बॉडी को जो हीट मिलती है उसमें भी इसका रोल बनता है thyroid हार्मोन्स का। तो इसलिए अगर आप देखें तो बॉडी के हर एक फंक्शन पे इसका इम्पैक्ट पड़ता है, इसका असर होता है अगर इन दोनों में से कोई भी बीमारी होती है। तो इसका इलाज बहुत ज़रूरी है, आपको समय पर रहते इस बीमारी का इलाज करना बहुत ज़रूरी हो जाता है अपने आप को फिट रखने के लिए। लेकिन इलाज करने से पहले आपको ये पता लगाना ज़रूरी है कि बीमारी है या नहीं है। उसके लिए हम कुछ डायग्नोस्टिक टेक्निक्स का इस्तेमाल करते हैं। तो एक तो तरीका हो गया कि हम इन लक्षण के आधार पर इस बीमारी को पहचान सकते हैं। दूसरे जो कुछ टेस्ट होते हैं, जिसमें से एक टेस्ट होता है जिसको हम thyroid फंक्शन टेस्ट के नाम से जाते हैं, जिसमें टी थ्री टी फोर के लेवल्स एंड टी एस एच का लेवल चेक किया जाता है। इसके अलावा हम thyroid ग्लैंड का अल्ट्रासाउंड या उसका स्कैन भी करते हैं, जिसमें देखा जाता है कि thyroid ग्लैंड की हालत क्या है, वो बड़ा तो नहीं है। और एक और टेस्ट होता है जिसको हम thyroid एंटीबॉडीज़ टेस्ट के नाम से जानते हैं। ये कुछ टेस्ट हैं जो मदद करते हैं इस बीमारी को डायग्नोस करने में, और जैसे डायग्नोसिस हो जाता है तो हम फिर इस बीमारी को आसानी से इलाज कर सकते हैं। सिंपल सा इलाज है इसका, जो हार्मोन्स का इम्बैलेंस है उसको सिर्फ करेक्ट करना है। बट डिपेंड करता है कि बीमारी का कारण क्या है, कितनी गंभीर बीमारी है, क्या उसमें किसी और तरीके की ट्रीटमेंट की ज़रूरत तो नहीं है, तो उसमें आपको डॉक्टर की सलाह लेना ज़रूरी है। इसके अलावा इसमें डाइट का भी एक रोल बनता है। कुछ डाइट ऐसी हैं जो thyroid के फंक्शन को बैलेंस रखती हैं, उसमें आयरन का बड़ा रोल है, जिंक का बड़ा रोल है, ऐसे खाने जिसमें सेलेनियम की मात्रा पाई जाती है, और कैल्शियम और विटामिन डी थ्री भी यहाँ पे एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। तो अपनी डाइट में आप इस तरह के भोजन को इस्तेमाल करें जिनमें इन चीज़ों की मात्रा पाई जाती हो। तो दोस्तों, तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, जानकारी भरा रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
धन्यवाद।